गुद्बारिए स्टुनेंट्स, वेल्गों को अभी सॉनाइट प्रॉस, डिस्यूजर एस्टी क्लास और एस्टिमेंट 5 तो स्टुनेंट्स जैसर के आपको भी जाते हैं, बढ़ते हुए ठाण और कोरोना को अमारी जो रैस्पिक अस्तर पे बाद मचा रहता है उसको देखते में कॉर्मेंट पेगे सारे स्टुने को बढ़ कर दिया है, तो स्टुने को बाद है तो इसके लिए जो एचो ऑनलाइन एक ऐसा मेडिया को इसके विजियो से हम अपनी बढ़ाई को क्प्रीट कर सकते हैं तो आप लोग ऑनलाइन अच्छे से बढ़ाई कुझे रफ जोड़ी आई कोविप आते हैं, चैनल 17 आज में स्क्राइब करें चारें, इंडिया लाइन दख यूएन का बार्थ का ऐसे वाद आप, यूएन का जवर्दी मॉपना यूएन पढ़ायते प्रिशने चर्टल में ऐसरी लेत आपने वाद वाचांकारी हैं तो आज मैं इंडिया और youへें के बारे में बढाते जाते हैं इंडिया इसी लाइका से इंडिया लाइस्टोर्स को फितातक है। वाद के सबसी लाइससे बढ़ाई कश दक है कि हमारा इयूपन कहें 걸 है और इंडिया के सुनूट से लीटी जो है सुनुसा के रही है। हमारे माहतना माहतनी जो फादर अपने शक्ता राते हैं, वो भी शक्त और अपने पुजाई थे तो इंडिया के जो पॉलिशी रेलेशन हुशे, वो नहां पढ़ेस रहने के रही है। इंडिया वापने थे लिटी उनित फॉलिट फ्रॉंट तो इसने ही जो है। तो इंडिया, UN का सदस्ट्य रहा है, जिसका गठन हुआ था, इसने 1945 में संजु उत्रास्ट चार्टर पर हस्ताच्चर भी किये थे, UN चार्टर पर 1945 में, और इंडिया को शुरक्षा परचर के सदस्ट्य में भी चुना गया था, इसमें जो है, so it has participated actively in many of its agencies, UNESCO, WHO, UNICEF, FAO, ILO, इसमें बहुत सारी agencies हैं, जो शक्री रूप से भाग ले रही हैं और अपना work कर रही है, जैसे कि आप लोग को पिछले चेप्टर में, मैं UNESCO का क्या work है, WHO क्या काम है, UNICEF का क्या काम है, ओ मैं बढ़ाई हूँ, तो India and the UA, आप हमारा next topic जो है, ओ है India and the Europe, to Mrs. Vidya Ratshwe Padde, जवागा नाथी उस्सक्रान, माद, फॉस्स दागा, फॉस्स मुमें प्रस्वे पर दू ही चटराई है, मिजिस विजया रच्षी पंडि जो पंडि जवाहन आले दिन वहां थी वे जो अच्छी अग्डिया रच्ट के संड्रे की फर्स्ट मुवें प्रश्ट थी कई इंडिया रच्ट में जो है यूएन में महत्पूर्न अस्थानों पर कपजा भी कर लिया मतलब अपना जगा बनाया है बहुत सारे पोस्ट को लिया है इंडिया रच्ट को भारतिय प्रतिभाहों का उपयोग भी किया गया है और इंडिया ने इसमें जो है इसमें सांती को बढ़ावा देने के लिए यूएन को अपना शमर्थन भी दिया है इंडिया ने इंडिया जो है इसमें जो है इन्हों ने शांती को पढ़ावा देने के लिए शंजुक राष्ट को भी अपना शमर्थन दिया और यूएं दोरा बादा किये गए इस शामुएं सुरच्छा के हिस्ते में इंडिया जो है इसमें शुरच्छा के हिस्ते के रूप में इंडिया जो है सो पीस्किपिंग फोर्से जिसको शांती शेना के नाम से जानते हैं तो इन्होंने जो है सो इरान इराक बॉर्डर के पास पोडिया जैरे एजिप में जो है सो अपना पीस्किपिंग फोर्सेज को बेजे थे इंडिया अपोस्ट पॉलिश्य आप रेसिल डिस्किमिनेशिया प्रैकिसाज्स वाइड वाइट मानिवेटरी कोवर्मेंट अव शांत आफ्रिका इस वाइट मानिवेटरी गवर्नर द्वारा प्रचले जो नश्ली भेदभाव गोरे का जो भेदभाव था उसको इंडिया रे-स्टेशल डियसाज बीश्टी फशरींज बिवा नंतुब युवर्मेंट अगाट प्रिकों जोंक भारत ने जो है हमारा जो इंडिया उन्होंने वामेशा फिलिस्तीन क्या जाधी का शमर्थन किया है फिलिस्थीन की आजादी काउने अपना शमर्ते इंडिया यदिपी वे योगदान अत्यन्त मुल्लेवान है, यूइन में भारत का शक्सी वरा योगदान जो है, तो आपको गुट नीर पे सिता के सिधान पे अधारिक है, एंड उसके बाद नेक्स टॉपिक जो हमारा है यह यह नौन अलिपमें मोमेंट, ठीटे हैं आप अब अलिपमेंट नौन अलिपमें मोमेंट के बारे चेना रहे हैं इस आफ्र वर्माशिगें, तो इस बाद नेक्स टॉपिक के बाद शंजुक्त राज अमेरिका और शुविल समाजवादी गंडाजी का शंग दुनिया के सबसे सक्तिशाली राजियों के रूप में, स्टिशाली देशों के रूप में उबरा था, जो शेकिंट वर्मार हुआ था, जिसके बारे में आप लोग परे हुए जो 1939 से लेकर के 1945 तक इसका जो हुआ था, उसके बार बहुत सारे ऐसे कंट्री थे जिसका कंडिशन बहुत ही खराब हो गया था, तो इसके लिए भी इसी लिए जो यूनिशेफ, यूनेशको, एंड़ फेओ, आयलो और भी तरह तरह की जो जन्स्ता जिनका गठन किया गया था, कि विस वस्तर पे जो हुआ उनका वर्क है, और उसके बाद जो आफर शेकिंट वर्मार यानि की दुईति विश्वदी के ब उबराता और प्रतिक शमू ने अपनी शक्ती पर विस्तार करने की कोशिज किया निगी, प्रतिक यू कंट्री ते यू दो भागों में डिवाइट थे, उस सब अपना अपना सक्ती बनाने के लिए जो है सो, चाहे ओ, ओ, एकोनोमिक अस्तर पे हो, या फिर आपको जो है सो जो सैनिक के रूप में हो अपना सक्ती बनाने में डगे हुए थे, इस group tried to expand its power and influence over other countries of the world, these groups were will-strong military packs, at the same time, Afro-Asian countries were becoming independent, and India was one such country, but these newly independent countries were weak and core and big powers wanted these countries to join their group, the grouping into two camps was known as illegal, तो प्रतीक शबुने अपनी शक्ती को विस्तार करने की कोशिश की, लेकिन दुनिया के अंगे देशों का भी प्रभाव डाला, और ये जो group थे, इस शंत्र शम्रोदे पर आधारी थे, जो एंट, उसी समय, Afro-Asian country, जो शोतंत्र होड है, तो समय, Afro-Asian country थे, वे इंडिपेंडेंडेंटन थे, शोतंत्र थे, और इंडिया एक ऐसा देश था, जो नए शोतंत्र थे, इंडिपेंडेंडेंडेंटन थे, लेकिन बहुत ही वीक और पूर था, बहुत ही कमजोर था, और गरिब भी था हमारा देश, तो बड़ी तकते चाहते थे, कि जो strong गया हमें जो यू कंट्री हाह जाता था, कि ए देश उनके सम्हों में सामेर हो जा है, अब डोग में जो एक कंट्री आपस में बीवाजी थे, इसको इलिपेंट के नम सह जाते हैं, तो स्वर्ट टो ओर बार, श्ड़िटमीन बिविक पावर्स, इंडिया शोत्टोर इंडि इस एलिग्मेंट वाज अगेंस थे इंट्रेस्ट और डेवलाफिंग कंट्रीज यह डिशाइड़े टो रिमें नॉन एलिग्मेंट और पंटिज जवाहर लाल लेरू जो हमारे फ्री इंडिया के फर्स्ट प्राइब मिनिस्टर थे उन्होंने जो है अपने देश को जो है इसके लिए आगे बनाया और उसके बाज जो है पंटिज जवाहर लाल लेरू टॉक्टु शूम अदर लीडर्स वग वर्ल्ड आइडिया और नन एलिग्मेंट उन्होंने और भी दूसरे लीडर से बात किया इसके लिए प्रेशिजटेनम उन्होंने जो दूसरा अव्यक अधा वह अधागे प्रेशिदेन थे उनको non-ealing moment के लिए जो है तो तयार किये है and they are the founder of the NAM यानि कि इसी लिए जो है so NAM यानि कि non-ealing moment founder के नाम से जाने जाते हैं तो इसी तरीके से आप इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे आप और किसी पराय के लिए तो आपना पूर्प में बैसे जरू कीजिए ना फिर नेक्स के एट नेक्स काटिक के लिए खाएंगे